बॉलीवुड में Deewar, Sholay, Janjeer और Trishul जैसी फिल्मों की पटकथा लिखने वाले मशहूर लेखक salim khan ने पद्मश्री पुरस्कार लेने से इनकार कर दिया है। बता दें कि salim khan ने नाराजगी जाहिर करते हुए साफ कहा कि सरकार की कार्य प्रणाली कुछ तो गलत है। उन्होंने कहा कि मैं पद्मश्री के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन ये सम्मान मुझे इतनी देरी से क्यों दिया जा रहा है। आगे उन्होंने कहा कि अब मुझे नहीं लगता कि यह सम्मान मेरे लेवल का है। इतना ही नहीं, सलीम ने कहा कि पद्मश्री तो मुझसे जूनियर 50 को मिल चुका है, क्या 69 साल की उम्र में मुझे ये सम्मान मिलना उचित है? वैसे सलीम के अलावा इस पुरस्कार को लेने से बाबा रामदेव तथा श्री श्री रविशंकर ने भी इनकार कर दिया था। बताते चले कि salim khan ने जावेद अख्तर के साथ मिलकर बॉलीवुड की कई फिल्मों के लिए बेहद शानदार कहानियां लिखी हैं। नेक्स्ट 9 न्यूज रूम से मैं नीतू।